कॉंग्रेसी सांसद अधीरंजन चौधरी ने महामहीम राष्ट्रपती के पती एक गैर जिम्मेदार और अभधर बयान दे दिया जिस पर उन्होंने बाद में माफी भी मांग लिया लेकिन उनके बयान पर सियासी उबाल भी उमड पड़ा कॉंग्रेसी सांसद अधीरंजन चौधरी के बयान पर मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ ने पलटवार करते हुए कहा कि देश की महामहीम राष्ट्रपती के प्रती कॉंग्रेस के सांसद की अभधर टिपड़ी अत्यत निंदनिय है यह टिपड़ी भारत के समविधान का अपमान करती है भारत की मात्रशक्ती का भी अपमान है भारत की जनजाती समाच का भी अपमान है और भारत के सर्वच समवैधानिक पत पर विराजमान राष्ट्रपती जी के साथ ही एक प्रकार से देश का भी अपमान है मैं इस अभधर टिपड़ी के लिए कॉंग्रेस सांसद और कॉंग्रेस की निंदा करता हूँ अपने इस निंदनी अक्रित्य के लिए उन्हें देश्वासियों से माफी मागनी चाहिए यह देश इस प्रकार की किसी भी टिपड़ी को कभी सुईकार नहीं कर सकता है कॉंग्रेस पार्टी अपनी जवाब देही से मुकर नहीं सकती है इस संबंध में गुरफपुन्यूस से बात करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने कहा देश की महामहिम राष्टपती जी के प्रती कॉंग्रेस के सांसत की अभद्र टिपनी अत्यंत निंदनी यह है यह टिपनी भारत के संब्धान का अपमान है भारत की मात्री शक्ति का भी अपमान है भारत के जन्जातिय समाज का भी अपमान है और भारत के सर्वोच्च समयधानिक पत पर विराजमान राश्टपती जी के साथ ही देश का भी एक प्रकार से अपमान है मैं इस अभद्र टिपणी के लिए कॉंग्रेस सांसाद और कॉंग्रेस की निंदा करता हूँ अपने इस निंदनिय करते के लिए उन्हें देश वास्चियों से माफी मांगने चाहिए या देश इस परकार के किसे भी अवांचनिय टिपणी को कभी स्विकार नहीं कर सकता है कॉंग्रेस पार्टी अपने जवाब देश से मुकर नहीं सकती है